How to format restore अपने फ़ोन को। अगर आप फॉर्मेट रिस्टोर करना चाहते हो तो सही वीडियो पे आए हो। एंड मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके से अपने मोबाइल को रिस्टोर किया जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं फ्रेंड। देखो गाइस, अगर आप पहले रिस्टोर करना चाहते हो उससे पहले काम कीजिए। अगर आपके फ़ोन में फ़ोटोज़, वीडियो कुछ भी प्राइवेट वगैरह है, नंबर वगैरह है, उसको आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या फिर एसडी कार्ड वगैरह, सिम कार्ड को निकाल लीजिए, क्योंकि गाइस रिस्टोर फॉर्मेट करने से आपका फ़ोन में जो भी डाटा है सारे डिलीट हो जाते हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब चलिए हम बता दें किस तरीके से फॉर्मेट रिस्टोर करना है। सिंपल से अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन कर लीजिए और, और जैसे जैसे मैं बताता हूँ वैसे वैसे सेम टू सेम कीजिएगा। अगर आपको कुछ भी करने में दिक्कत होता है तो हमसे इंस्टाग्राम पे आके मैसेज पे बात भी कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम होता है तो मैं वहाँ से सॉल्यूशन बताता हूँ, ठीक है। हर किसी को रिप्लाई मिलता है। सेटिंग ओपन कर लेते हैं, वीडियो पे आते हैं गाइस। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन ढूंढ लेना है। अगर आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन नहीं मिलता तो मैं आपको आगे बताता हूँ। अगर आपके फ़ोन में एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है तो उस पर क्लिक कीजिए। देखो गाइस इस तरीके से दिखेगा एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन। ओके, आपको यहाँ पे आने के बाद आपको नीचे में बैकअप एंड रिस्टोर देख रहे हो, बैकअप एंड रिस्टोर, आप यहाँ पे क्लिक करके गाइज इरेज ऑल डाटा पे आके फ़ोन को फॉर्मेट रिस्टोर कर सकते हो। तो ये अगर आपको ऑप्शन मिलता है तो यहाँ से आप कर सकते हो बाय डिफ़ॉल्ट। अगर आपको नहीं मिलता है तो इसको घबराने की कोई बात नहीं है, बैक आइए सिंपल सा। बहुत सारे फ़ोनों में ये एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपको सर्च आइकन मिलेगा ऊपर में, सर्च आइकन एक दिखेंगे। सिंपल सा आप यहाँ पे सर्च कर लीजिए R E S T, R E S T. जैसे आप रेस्ट सर्च करोगे ना आपको बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन दिख जाएंगे। जैसे मैंने रेस्ट सर्च किया या फिर रिस्टोर फुल नाम भी सर्च कर सकते हो। मैंने simple R E S T search किया तो बैकअप एंड रिस्टोर आया, इस पर क्लिक करते हैं और सिंपल सा इरेज ऑल डाटा पे क्लिक करना है, फॉर्मेट Reset, और यहाँ पे इरेज ऑल डाटा पे दोबारा क्लिक करके फ़ोन का लॉक दे के अपने फ़ोन को फॉर्मेट रिस्टोर कर लोगे तो कर लेना, एंड इससे आपका फ़ोन पूरा न्यू तरीके से बन जाएगा। अगले वीडियो में बताऊंगा कि फ़ोन को रिस्टोर करने के बाद चालू कैसे करना है, तो वॉच।